नमस्कार सातियों, मैं आपका दोस्त सुरिश कुमार, आप देख रहे हैं रायसे टेलिविजिन यूट्यूब चेनल राजस्तान जिसे राजाओं की भूमी का आ जाता है, यहाँ पर प्राचिन काल से कही बड़े बड़े राजाओं का सासनरा है राजस्तान राजाओं का प्रदेश होने के कारण यहाँ पर कई सांदार के लिए और एतिहासिक इसमार्क है राजस्तान की इतिहास के अगर पन्ने पल्टे जाए तो आपको वीर योधां की गाथा ही सुनने को मेलेगी राजस्तान के एथियासिक इसमारक अपनी सांदार वास्तुकला के लिए प्रस्तिद माने जाते है ये एक रंग रंगिला प्रदीस है इसलिए ये परेटकों का आकरशन का केंदर बिंदू है और यहाँ पर दुनिया भर से परेटन घुमने आते है तो चलिए आपको ऐसे ही दस राजस्तान के परमुक किलों के बारे में जानकारी देते है तब इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहेएगा नमबर एक आमेर का किला जैपुर अमेर का किला जैपूर का ही नहीं बलकि पूरी राजस्तान का बेस्ट टूरिस्ट प्लेस में से एक है यह जैपूर से करीब 11 किलोमेटर की दूरी पर रिस्तित है और इस किले को युनेस को दारा विस्व धरोर में भी सामिल किया गया है इस फोर्ट का निर्मान रियल में तो मिनाउने करवाय था बाद में राजा मान सिंग पर्थम ने यहाँ पर अपना सासन इस्तापित किया लाल बलुअ पत्थर और सफेद संग मरमर से निर्मिदी स्विसाल किले में चार मंजिले बनी हुई इसलिए यह परेटगों को अपनी और खास आकर सिद करता है आमेर की किले को देखने के लिए आपको सबसे पहले जैपूर आना होगा वहां से आप कुछ भी साधन लेकर जा सकते है नमबर दू जैगड का किला इस किले को राजस्तान के परसिद परेटन इस्तल के रूप में जाना जाता है जैगड फोर्ट जैपूर में अरावली परवत माला में चील का टीला नामक पहाड़ी पर बना हुआ है यह फोर्ट जैपूर से पंदरा कीमी की दूरी पर इस्तित है इस किले का निर्मान जैसिंग दूइत्ये ने 1726 इसीव में करवाया था जैगर्ड फोर्ड का नामकर्ण भी राजा के नाम के अनुसारी रखा गया था इस किले के सीर्थ पर एक तूफ रखी गई है जिसका वजन 50 टन के आसपास है इस किले के बारे में कहा जाता है कि इसके अंदर प्राचिन समय से ही खजाना दफनाया हुए लेकिन वे खजाना अभी तक किसी को मिला नहीं है माना जाता है कि 1970 के दसक में इंद्रा गांधी की सरकार ने आपात काल के टाइम वे खजाना खोज निकाला था मगर उनसे इस खजाने के बारे में उच्छा गया तो उन्होंने इनकार कर दिया अब इस बात का सच क्या है वो किसी को पता नहीं नमबर ती चितोडगड का किला चितोडगड का किला एक भविय और सांदार रचना है जो चितोडगड की इतियास को दोराता है और यह चितोड़गड सहर का मुक्य परेटर निस्तल है स्पोर्ट का निर्मान साथवी सताबदी में विविन मोरिय सासकों द्वारा करवाया गया था दुस्तों चितोड़गड किला 180 मीटर उंचा पहाड़ी पर बनाया गया है और यह किला 700 हेकट छेतर में फैला हुआ है 303 इस्यू में रानी पदमावती को पाने के लिए अलाओदीन खिलजी ने पहली बार इस पोर्ट पर हमला किया था कहा जाता है कि पदमावती ने बाकी सबी माहिलाओं के साथ मिलकर आग में बलिदान दे दिया था और अपने आपको अलाओदीन खिलजी के हाथों से बचा लिया यह फोर्ट राजस्तान के गोरव को बढ़ाता है नमबर चार महरानगड किला महरानगड किला जिसे भारत की प्राचिंतम किलो में से एक माना जाता है यह किला राजस्तान के जोदपुर सहर में इस्तित है महरानगड फोर्ड का निर्मान 1460 इस्यू में रावजोधा ने करवाये था दोस्तों यह किला सहर से 410 फिट की उचाई पर बना हुआ है जो बड़ी-बड़ी दिवारों से घिरा हुआ है इस किले में 7 दर्वाजे है महरानगड किले में बना म्यूजियम राजस्तान के 72 और सबसे परसिद म्यूजियम में से एक माना जाता है इस म्यूजियम के अंदर पुराने साही पाल्कियों को रखा गया है अरावली स्रंखला के बीच बना ये किला जैपुर के गोरों को बढ़ाता है आमेर किले और जैगड किले के साथ नाहरगड किला जैपुर शहर के सुरुक्सा का काम करता है इस किले का निर्मान जैपुर के राजा स्वाई जैसिंग ने करवाया था जिसका निर्मान कार्या 1734 में पूरा हुआ था नाहरगट किले से जैपुर सीटी का नजरा बहुत ही मन मोहक लगता है इस किले का नाम प्राचीन समय में सुदर्सन गड़ था नाहरगट किले का नामकर्ण जैपुर के राजकुमार नाहर के नाम से रखा गया था नमबर छे, सीटी पेलेस राजस्तान की जैपुर सीटी में सित, सीटी पेलेस एक महल परिसर है इस खूबसूरत महल में कई इमारते, विसाल, आंगन और आकरशक बाग है जो इस महल परिसर के इद्यास की निसानी है City Palace महल में प्राचिन समय की कीमती सामानों को सुर्ख सित रखा गया है यह महल दिखने में सुन्दर और मन मोहक लगता है इस कारण दुनिया भर से हजारों परेटन इस महल को देखने के लिए आते है City Palace का निर्मान महाराजा स्वाई जैसिंग ने 1729 से 1732 की बीच करवाया था नमबर साथ जुनागड का किला जुनागड का किला राजस्तान के बिकानेर में स्थित थे पहले इस पोर्ट का नाम चिंता मनी था मगर बीचवी स्थाबदी में उसे बदल कर इस किले का नाम जुनागड रख दिया गया दोस्तो इस किले का निर्मान राजा राजसिंग द्वारा वर्ष 1593 में करवाय गया था यह विसाल किला कई खूबसूरत महलों से गिरा हुआ है जिसमें यहां का अनूप महल सोने की पत्ती चित्रों के लिए परसिद्ध है चंदर महल चूने के पलास्तर पर किये जाने वाले उत्रम चित्रों से सजा हुआ है इस किले के निर्मान में लाल बलुआ पत्तर का उप्यूँ किया गया है इसमें 986 लंबी दिवारें और 37 गड़ बने हुए इस किले के महल बहुत ही सुन्दर है नमबर आठ शोनार का किला जेसलमेर जेसलमेर जो की परेटन के आकरशन का केंदर है इस किले को सोनार का किला या सोरन किले के नाम से भी जाना जाता है बलुआ पत्थर से बना ये किला सूर्यास्त के समय सोने की तरह चमकता है दोस्तो इस किले का निर्माडिक बाटी राजबुत सासक राव जेसल द्वारा तिरकुरा पहाडी के उपर बनाय गया था इस किले के अंदर कई खूपसूर्थ हवेलियां और माहल बने हुए इस किले के बाहर की तरफ तीस फुट उची दिवार बने हुई है ये किला जैसल मेर के परमुक एतिहासिक इसमारकों में सबसे महतपूर माना जाता है नमबर दो उध्यपूर सीटी पलेस उध्यपूर राजस्तान के खूपसूर सहरों में से एक माना जाता है हर्याली के मोसम में यहां का नाजरा बहुत ही मन मोहक लगता है उध्यपूर का सीटी पलेस परेटगों के लिए काफी मसूर है इसका निर्मान आज से करीब 400 साल पाहले किया गया था सीटी पलेस का निर्मान महराजा उध्यशिंग ने 1569 में करवाय था यह एक पहाड़ी की चोटी पर बना हुआ है इस महल का निर्मान इगेरा पड़ाओ में किया गया था सीटी पलेस में घूमने का समय सुवे 9.5 बजे से साम 5.5 बजे तक है नमबर 10 हवा महल हवा महल राजस्तान की राज़दानी जैपूर में बना एक राज सही महल है इस महल का निर्मान संथ 1798 में महाराजा स्वई परताप सिंग ने करवाये था और इससे किसी राज मुकूट की तरह वास्तुकार लालचंद उस्ता द्वारा डेजाइन किया गया था इस महल के अंदर 953 छोटी खिड़किया है जिनके अंदर अनोखी जालयां बने हुई है उन्हें जरो का भी कहा जाता है दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइफ ही जरू करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले भन्यवाद